नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको अपडेट करने जा रहा हूं एक ऐसी जानकारी जिसका ज़्यादातर लोगों को बेसब्री से इंतजार है। दोस्तों, क्या आपको पता है उत्तर प्रदेश सरकार ने निर्देश दिया है कि सर्वे कराकर तुरंत किसानों को अनुदान राशि दी जाए। दोस्तों, वो अनुदान राशि कितनी हो सकती है और किसको दिया जाएगा, इस वीडियो में हम लोग बड़े डिटेल में जानेंगे। निवेदन करते हैं इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए और वो अनुदान राशि, वो सर्वे किन लोगों के द्वारा कराया जाएगा, क्या वो सर्वे बीसी सखी, पंचायत सहायक, ग्राम रोजगार सेवक या मनरेगा मेट करेंगे या सरकार के द्वारा किसी अधिकारी को नोडल अधिकारी बनाया जाएगा। इन सभी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में बहुत डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को विभिन्न जिलों में ओलावृष्टि, वर्षा से फसलों को हुए नुकसान का तत्काल सर्वे कराकर प्रभावित किसानों को कृषि निवेश अनुदान राशि देने के लिए संबंधित डीएम यानी कि जिलाधिकारी को निर्देश दिए हैं। राहत आयुक्त कार्यालय द्वारा उपलब्ध कराई गई जानकारी के अनुसार 31 मार्च से आने वाले समय में प्रदेश के 10 जिलों में फतेहपुर, पीलीभीत, बरेली, सीतापुर, अलीगढ़, मुरादाबाद, सोनभद्र, हमीरपुर, संभल और उन्नाव ओलावृष्टि वर्षा से प्रभावित हुई है। ओलावृष्टि वर्षा से प्रभावित जिलों में फसल क्षति का प्लाटवार आकलन कराया जा रहा है। प्राप्त विवरण के अनुसार 15 मार्च से अब तक हुए सर्वे में प्रदेश में हुए बेमौसम बारिश, ओलावृष्टि से 11 जिलों में कुल एक लाख सात हज़ार पाँच सौ तेईस किसानों का कुल पैंतीस हज़ार चार सौ अस्सी हेक्टेयर कृषि क्षेत्रफल प्रभावित हुआ है। प्रभावित किसानों को कुल पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ दशमलव दो नौ लाख रुपए दिए। दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं तो आने वाले समय में सरकार ऐसे काम करती रहती है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने आदेश जो दिया है ये किसानों के लिए बहुत ही बेहतरीन है। आने वाले समय में जो भी किसान भाई बहन इस ओलावृष्टि और बेमौसम बारिश से प्रभावित है, यकीनन उनके खाते में अब तक पैसे पहुंच रहे होंगे। अगर मैं बताऊं तो आने वाले समय में बहुत सारे ऐसे योजना और स्कीम ऐसे हैं जिन सभी योजना और स्कीम को उत्तर प्रदेश के तमाम संविदा कर्मियों के द्वारा कराए जा रहे हैं। दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं तो मिशन अंत्योदय योजना को भी लेके मनरेगा में तो ग्राम रोजगार सेवक द्वारा सर्वे कराया जा रहा है। ठीक उसी तरीके से जिन लोगों की फसलें भी नष्ट हुई हैं उसमें भी सचिव के साथ साथ तमाम संविदा कर्मी को भी ये काम दिया जा सकता है। दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं तो आने वाले समय में इस तरीके की योजना का लाभ प्रत्यक्ष तौर पर और सीधे तौर पर आपको मिलेगा और डीबीटी के माध्यम से आपकी जितनी फसलें नुकसान हुई उसके एवज में जो भी सरकार पैसे तय करेगी वो आपके खाते में पहुंच जाएंगे। निवेदन करते हैं, अगर जानकारी अच्छी लगी, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।